दोस्तों, बात करने वाले हैं Bihar Sakshmta Pariksha Phase 2 के लिए ऑनलाइन कैसे अप्लाई करेंगे। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको जो एक लाइव फॉर्म फिल करके बताऊंगा ताकि आपको फॉर्म फिल करने में किसी प्रकार की मिस्टेक ना हो। तो इसके लिए देखेंगे फ्रेंड्स, ये जो है ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इसमें कितने प्रकार के विषय हैं सब चीज यहाँ पे दे दिया गया है, पात्रता वगैरह सब चीज यहाँ पे आपको दिया गया है। इसके अलावा इसका जो अंतिम तिथि है वो आपका 4 मई 2024 तक जो फॉर्म अप्लाई करने का अंतिम तिथि यहाँ पे निर्धारित किया गया है। तो आप अगर फॉर्म भरना चाहते हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसका जो लिंक है मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया है। आप B S E B Sakshamta dot com पे आएंगे तो ये आपका वेबसाइट है, यहीं से आपको जो है फॉर्म को अप्लाई करना है। यहाँ पे आपको विज्ञप्ति, नोटिफिकेशन, प्रैक्टिस टेस्ट लिंक भी मिलेगा, फॉर्म फिलिंग का डेमो वीडियो भी आपको देखने को मिलेगा। तो ये सारे आप स्टेप इंपोर्टेंट लिंक्स को चेक कर सकते हैं। फॉर्म भरने से पहले आपको एक नया रजिस्ट्रेशन करना होगा। आप इस पे क्लिक करेंगे, सीधे आपका रजिस्ट्रेशन वाला पेज ओपन हो जाएगा। या अपना first name, middle name, last name लिखेंगे, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, एक पासवर्ड बनाएंगे, जिससे आप ऐसा पासवर्ड बना सकते हैं। पासवर्ड को यहाँ पे कंफर्म करेंगे, रजिस्टर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। रजिस्टर करते ही फ्रेंड्स आपके मोबाइल पे ओटीपी जाता है, ओटीपी को यहाँ लिखेंगे और उसके बाद से यहाँ पे रजिस्टर पे क्लिक करेंगे। आपका जो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन अब जाके कंप्लीट हो जाएगा। तो ओटीपी वेरीफाई करना होगा, फिर आपको रजिस्टर वाले ऑप्शन पे क्लिक करने का। और ओटीपी नहीं प्राप्त होता है तो रिसेंड ओटीपी का ऑप्शन नीचे में मिलेगा, रिसेंड भी कर सकते हैं। चलिए यहाँ पे ओटीपी वेरीफाई करके रजिस्टर वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। ओटीपी वेरीफाई करते हैं फ्रेंड्स आपका रजिस्ट्रेशन यहाँ पे हो जाता है और आपको पता नहीं चलेगा लेकिन हो जाता है और तुरंत आप लॉगिन पेज पे भी आ जाते हैं। अब आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर जो आपने पासवर्ड क्रिएट किया था वो लिख के आप यहाँ पे लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। लॉगिन करते हैं फ्रेंड्स आपका डैशबोर्ड इस प्रकार से ओपन हो जाता है। अब यहाँ पे आपको ना फॉर्म को भरना है, पूरी जानकारी अच्छे से भरिएगा और जो भी जानकारी होगा सही सही देना है, आपको गलती नहीं करना है। या जेंडर बताना है मेल फीमेल, अपना डेट ऑफ बर्थ का चॉइस करना, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है, पहले कैलेंडर ओपन होगा, पहले ईयर को कंफर्म करेंगे कौन से ईयर का डेट ऑफ बर्थ है, फिर अपना मंथ को चूज करेंगे, फिर डेट को चूज करेंगे। इस प्रकार से डेट ऑफ बर्थ आ जाएगा। दोबारा डेट ऑफ बर्थ को भी यहाँ पे आपको चूज कर लेना, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है। यहाँ से आप पहले ईयर को कंफर्म करेंगे कौन से ईयर में आपका डेट ऑफ बर्थ है, और फिर आपको जो है मंथ को, फिर आपको जो है डेट को यहाँ पे चूज कर लेना है। तो ऐसा आपको चूज कर लेना है। फिर आपको कैटेगरी बताना है किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, ईडब्ल्यूएस है, जनरल है, ईबीसी है या बीसी है, एससी एसटी है, किस कैटेगरी से आते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमने यहाँ पे जनरल चूज किया तो दोबारा जनरल हमको चूज, मतलब कैटेगरी भी दो बार पूछ रहा है। यहाँ पे मान लीजिए हम यहाँ पे चूज करते हैं ईडब्ल्यूएस, तो यहाँ पे आपको जो है ना ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट देना होगा। यहाँ देखिए कैटेगरी सर्टिफिकेट, फिर ये एक एमबी से कम होना चाहिए, पीडीएफ में होना चाहिए। बीसी ईबीसी से आएंगे तो अपना बीसी ईबीसी का सर्टिफिकेट भी आपको यहाँ पे देना होगा, कैटेगरी सर्टिफिकेट। एससी एसटी के कैंडिडेट्स कोई है तो एससी एसटी का कैंडिडेट्स यहाँ पे अपना जो है जाति सर्टिफिकेट यहाँ पे देगा। ये पूछेगा कि क्या विकलांग है, अगर विकलांग है तो यस करेंगे और अपने विकलांगता के बारे में बताएंगे किस प्रकार के विकलांग है, और विकलांग सर्टिफिकेट यहाँ पे आपको अटैच करना होगा। अगर आप विकलांग नहीं तो नो करेंगे, ये आपका डिसेबल हो जाएगा। देख रहे ना, यहाँ नो करते ही ये सब हट जाएगा, आपको नीचे में ऑप्शन मिलेगा नो करने का। तो ऐसे आप क्या करेंगे फ्रेंड्स बताएंगे। देखिए कभी कभी क्या है ना, माउस से काम नहीं कर रहा था, आपको कीबोर्ड का यूज करना है, एरो का या टैब का। फिर आधार नंबर लिखना है और आधार कार्ड की फोटो कॉपी यहाँ पे आपको अटैच करना है, एक एमबी से कम होना चाहिए। ध्यान रहे आधार कार्ड की फोटो कॉपी अटैच करेंगे ना तो फ्रंट और बैक दोनों एक पेज पे होना चाहिए, क्योंकि आधार कार्ड केवल फ्रंट ही अपलोड कर देंगे तो गलत हो जाएगा। आधार कार्ड जो है फ्रंट और बैक दोनों पेज को एक साथ अटैच करना है, एक पेज पे लाके अटैच करना है। उसके लिए आप एम एस पेंट को यूज कर सकते हैं, स्कैन करके या फोटो खींच के दोनों को एक पे लाके क्रॉप करके ला सकते हैं और फिर उसको एक पीडीएफ, एक पेज का पीडीएफ बना सकते हैं। तो ऐसे आपको क्या करना है, अपलोड करना है। फिर यहाँ मदर्स नेम, फादर्स नेम, अपना प्रॉपर एड्रेस भरेंगे, जो भी आपका परमानेंट एड्रेस बोला गया यहाँ पे, तो जिससे यहाँ पे एक लाइन ही दे दिया गया कितना बड़ा, इसी पूरे लाइन में अपना विलेज, पोस्ट, थाना सब चीज यहाँ पे लिखेंगे। फिर डिस्ट्रिक्ट, स्टेट, पिन कोड, ये सब आपको अच्छे से लिखना है। फिर यहाँ पे कोरस्पोंडेंस एड्रेस पूछ रहा है, पत्राचार का पता सेम है, परमानेंट की तरह इसको टिक करेंगे, सेम सेम कॉपी हो जाएगा, अलग है तो अलग अलग लिखेंगे। टीचर का इंफॉर्मेशन क्या है, टाइप ऑफ नियोजन यूनिट, आप किस प्रकार के शिक्षक है, पंचायत या प्रखंड या जिला परिषद, नगर पंचायत, नगर परिषद, नगर निगम, आप कहाँ पढ़ा रहे हैं उसके बारे में पूछ रहा है। पोस्टिंग, वर्तमान पोस्टिंग की नियोजन इकाई का नाम, यहाँ पे अभी आप वर्तमान में कहाँ पे काम कर रहे हैं, नेम ऑफ नियोजन यूनिट, ये आपको बताना है करंट जहां आप काम कर रहे हैं उस नियोजन का नाम क्या है। टाइप ऑफ टीचर, स्थायी स्थानीय निकाय शिक्षक नियमावली 2020 के अंतर्गत आप जो है किस प्रकार के टीचर है, यहाँ पे ऑटोमेटिक देखिए आ जाएगा। हमने यहाँ पे पंचायत चूज किया तो एक से पांच यहाँ देखिए ऑटोमेटिक आ गया। अगर हम प्रखंड चूज करेंगे तो प्रखंड स्तर पे जो भी यहाँ पे होता है छह से आठ या बेसिक ग्रेड या एक से पांच, वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे जानकारी खुल के आएगा। जिला परिषद वाला देखेंगे तो इस प्रकार से आएगा। तो हर अलग अलग जो यहाँ पे इन्होंने दे रखा हुआ है, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ से जो भी है आप चुनाव करेंगे और अपना सब्जेक्ट बताएंगे यहाँ से। फॉर एग्जाम्पल हमने यहाँ पे ये छह से आठ चूज किया तो यहाँ सब्जेक्ट आ रहा है, देख रहे हैं आप हिंदी के हैं, अंग्रेजी के शिक्षक हैं, Sanskrit, Urdu, math and science के हैं, सोशल साइंस, बांग्ला, जो भी आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ से चुनाव करेंगे। यहाँ पे नियोजन का लेटर नंबर क्या है, नियोजन का डेट क्या है और नियोजन का जो सर्टिफिकेट है वो आपको यहाँ पे एक एमबी से कम होना चाहिए, पीडीएफ में आपको अपलोड करना है। थोड़ा सा मैं आपको बताना चाहूंगा पीडीएफ में कैसे आप अपलोड कर सकते हैं। गूगल ओपन करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे ऑनलाइन पीडीएफ कन्वर्टर, इतना आप लिखेंगे ना तो आपके सामने देखिए फ्री पीडीएफ कन्वर्टर आ जाएगा, online to PDF dot com, small PDF dot com, I love PDF dot com, कोई भी आप ओपन करेंगे और यहाँ पे जो है आपको जेपीजी से पीडीएफ, आप जेपीजी से पीडीएफ आप लिख सकते हैं, जेपीजी टू देखिए यहाँ पे पीडीएफ का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपका जो भी जेपीजी का फाइल है उसको चूज करेंगे और कन्वर्ट पे क्लिक करेंगे, आपका जो है यहाँ पे जेपीजी का फॉर्मेट से पीडीएफ में कन्वर्ट हो जाएगा और उसको क्या करेंगे आप जो यहाँ पे लगाएंगे जो भी आपको यहाँ पे मांगा गया है। अब यहाँ पे अपना जो है स्कूल डिटेल्स बताना है, स्कूल का यूडाइस कोड जो होता है करंट पोस्टिंग जहाँ पे काम कर रहे हैं उसका यूडाइस कोड यहाँ लिखेंगे और वर्तमान पोस्टिंग स्कूल का नाम क्या है, किस ब्लॉक में पड़ता है और करंट पोस्ट पोस्टेड डिस्ट्रिक्ट क्या है, आपका डिस्ट्रिक्ट जो भी है, जिस भी ब्लॉक मतलब जिस भी जहां भी आप काम कर रहे हैं उस डिस्ट्रिक्ट का नाम बताएंगे और इस तरह से आप क्या करेंगे। अब यहाँ पे आपको जो तीन चॉइस करना है, डिस्ट्रिक्ट फॉर पोस्टिंग, पोस्टिंग के लिए आप तीन डिस्ट्रिक्ट का चुनाव करेंगे। ये अगर आपका यहाँ पे सिलेक्शन होता है, अगर आप सक्षमता परीक्षा पास कर लेते हैं तो आप जिला कौन सा, कहाँ आप जो है नियोजित होना चाहेंगे।
तो यहाँ पे आप बता दीजिएगा कि पहला प्रीफरेंस, फिर दूसरा प्रीफरेंस, फिर तीसरा प्रीफरेंस अपने अकॉर्डिंग नियरेस्ट है जो भी जैसे हो। फिर यहाँ पे आपको जो है ना एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में आपको बताना है और यहाँ पे बताया गया है कि merge marksheet and certificate in single PDF. तो जो जैसे मान लीजिए आप यहाँ पे मैट्रिक के बारे में लिख रहे हैं तो बोर्ड या यूनिवर्सिटी का नाम लिखेंगे, स्कूल का नाम, passing year, full marks, obtained marks, division, percentage. अब यहाँ देखिए बोला गया आपसे, थोड़ा सा नीचे आएंगे, यहाँ इस तरह से कर लेंगे। यहाँ पे बोला गया कि पीडीएफ में एक एमबी होना चाहिए, लेकिन मर्ज करना है आपको, मतलब क्या कि सर्टिफिकेट भी और मार्कशीट भी दोनों यहाँ पे आपको एक साथ एक पीडीएफ में बना लेंगे, भले वो पेज जो है चार पांच पेज हो जाए उसे मतलब नहीं है। और इसी वेबसाइट से आप बना सकते हैं, मर्ज कर सकते हैं। यहाँ देखिए ऑप्शन आता है मर्ज पीडीएफ का, दो पीडीएफ आपके पास है, उन दोनों को एक साथ मर्ज कर सकते हैं। या दो इमेज है आपके पास, फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए आपके पास जो है आ, दो आ, क्या है इमेज है, जेपीजी है, तो आप जेपीजी को चूज करिए और दो जेपीजी को एक बार चूज कर लेंगे यहाँ पे, या बारी बारी से चूज कर लीजिएगा और कन्वर्ट करेंगे तो दोनों एक साथ कन्वर्ट हो जाएगा। तो इस तरह से आप मर्ज भी कर सकते हैं और एक एमबी से ध्यान रहे कम होना चाहिए। तो उस तरह से आप क्या करेंगे, फाइल को बना लेंगे और उसी को अपलोड करना। फिर इंटरमीडिएट के बारे में, ग्रेजुएशन के बारे में, पीजी के बारे में। इसकी वजह से यहाँ पे ट्रेनिंग क्वालिफिकेशन के बारे में पूछ रहा है, तो आप डीएलएड किए होंगे या जो भी है बीएड किए होंगे उसके बारे में यहाँ पे आपको बताना होगा और उसका भी सर्टिफिकेट और मार्कशीट दोनों को यहाँ पे एक पीडीएफ में बना के आपको अटैच करना है। Details of teacher eligibility test, यहाँ पे teacher eligibility test and TET के बारे में पूछ रहा है, आप कोर्स बताएंगे कि C TET, S TET, B TET या दक्षता कौन सा आपने किया हुआ है उसको बता देंगे। फिर यहाँ पे पेपर वन या पेपर टू कौन सा किया हुआ है ये आपको बता देना होगा। फिर टेस्ट ईयर कौन से ईयर में आपने टेस्ट दिया था, फिर रोल नंबर क्या है, सर्टिफिकेट, और उसका भी यहाँ पे सर्टिफिकेट आप अटैच कर लेंगे। तो जो भी आप अपने अकॉर्डिंग देखेंगे। और यहाँ पे आपको फोटोग्राफ अपलोड करना है, बीस से सौ के के बीच होना चाहिए और सिग्नेचर दस से पचास के के बीच होना चाहिए, आप अपलोड अपलोड करेंगे। और यहाँ पे आपको डिक्लेयर करना है और सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। सेव करते हैं फ्रेंड्स आपका यहाँ पे सेव हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे प्रीव्यू पे क्लिक करना है। प्रीव्यू करते हैं फ्रेंड्स आप देखेंगे इस प्रकार से प्रीव्यू आएगा। अब जानकारी को वेरीफाई करेंगे, हाँ सारा जानकारी सही है, अगर इसमें कुछ भी गलती है तो आप इसे एडिट करेंगे, नहीं एडिट करना है तो आपको पे का ऑप्शन मिलेगा, पे पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे देखेंगे आपको इस प्रकार से अमाउंट शो होता है। एक आपको पेमेंट गेटवे मिलता है पे वाया सब पैसा, आप इस पे क्लिक करेंगे। अब आपका जो है इस प्रकार से पेमेंट जमा करने का ऑप्शन आ जाएगा। कार्ड है, यूपीआई है, क्यूआर कोड, नेट बैंकिंग, कोई भी ऑप्शन के थ्रू आप क्या करेंगे पेमेंट को जमा कर लेंगे। पेमेंट जमा करने के बाद से फ्रेंड्स आप इसका जो फाइनल प्रिंट आउट निकाल के हार्ड कॉपी रख लेंगे। अगर आपके अकाउंट से पैसे कट जाते हैं और सक्सेसफुल नहीं हो पाता है प्रिंट आउट, तो उस केस में आपको 24 घंटा 48 घंटा वेट करना है, या इनके हेल्प डेस्क नंबर पे भी कॉल कर सकते हैं और आपको वेट करेंगे, क्योंकि पैसे या तो आपके अकाउंट में रिफंड आ जाएंगे या सक्सेस भी हो जाएगा फॉर्म आपका, और नहीं होता है तो आपको दोबारा पेमेंट करना पड़ सकता है। तो आशा करता हूँ आपको जानकारी समझ में आएगा। आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, कमेंट बॉक्स में पूछेगा। फ्रेंड्स मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।